हेलो एस्टुएंट अब भेरी गुड मॉर्णिक टू अल आप यू कैसे हैं आप लोग मेरा नाम से तांस कुमार आपका और हम सब का व्यूटिफुल सा चैनल साइंसकंसेप्ट.online पिछले दिन हम लोग मेंडल्स के बारे में पढ़े थे और कुछ जेनरल इंट्रोडक्शन देखे थे हेरी डिक्ट्री एन इबोलीउशन चैप्टर का आज लेक्चर नमबर 3 होगा जिसमें हम लोग देखेंगे मेंडल्स के एक्सपरिमेंट के बारे में पिछले दिन जेनेटिक्स क्या होता है तो आप बोलेंगे जेनेटिक्स अग वाइलोजिक अबरांच है जिसमें हम लोग हैरी डिट्री यानि इपोलीउशन के बारे में परते हैं हैं विछले क्लास में बताए हैं प्रोसेस और ट्रांसफर और क्रेक्टर फ्रमों जेनरेशन टूद नेक जो जेनेटिक्स अबर्शन के द्वारा दिया गया था ठीक ए सब चीज देखें हैरे आज हम लोगें से अक्सेमेंट के बारे में पढ़ेंगे सब्सक्राइब मेंडल एक्सपरिमेंट चलिए, मेंडल वन प्यार कंट्रास्टिंग कैरेक्टर को सेलेक्ट की उसको डाई हाइबरीड बोले, तो मैं बताता हूँ मोनो हाइबरीड का मतलब है, डाई हाइबरीड का मतलब है, मोनो हाइबरीड का मतलब है, जैसे हाइट एक कैरेक्टर है, तो हाइट क्या हो सकता है, या तो टॉल हो सकता है, या फिर ड्वार्फ हो सकता है, टॉल के लिए करपीटल टी सरी परजेन करते हैं, देखो बता देता है, जैसे यह लिखा हुआ है, तो एक करपीटल टी है, और स्वेट करें थिक तो मोनो व्कुलन करेंगे ठीक तो मोनो हाइब्रीक्ट क्रॉज का मतलब हो गया किए 200 वाल जो depends दो्मीनेंट करके एक डूमिनेंटों कर्तेश का बात करेंगे जैसे न्यों फिल्हकर दो को ले लिए तो इसको अगर हम लोग क्रॉस करेंगे से इसमें देखो दो क्रॉस कर रहे हैं दो करेंगे इसी तरह तीन केरेक्टर को एक थाइब आप गया लाएंगे पुरा साथ रेक्टर है से कंट्रास्टिंग तिन क्यों नहीं ला सकते हैं अब सब्सक्राइब क्लम लेते हैं ये लो टोमीनेंट है तो इसी एदर गली लेते हैं यह थेडेडीपेर क्ण्ट्रास्टिंग क्यडे़ेक्टर हो जाएगा तो मैं अब define करने जा रहा हूं तो सम्झाएंगा तो चलिए मैं लिए देता हूं अगरेक्टर को अगरेक्टर को क्या बोलते हैं मोनो हाइब्रिड बोलते हैं ठीक है तो प्यर नंतास्टिग किरेक्टर कोंपलोग डाई हाइड बोलते हैं ऐहा, ठीक रूहु का गया हुँ कंट्रास्टिंग करेक्टर को क्या बलते हैं ट्राई हाइब्रीड ठीक है अब हम लोग मोनो हाइब्रीड देखेंगे क्या होता है ठीक है तो मोनो हाइब्रीड क्रॉस देखने ईक छलते हैं दोकिक्या वतल एक हेडिंक बना देता हम बनो हाइब्रीड क्रॉस ऑ secular सक्रेंडर्स healthy ते मिल इस एक्सपरिमेंट में कैवाल एक ही करेक्टर को कॉंसीडर किया गया तो मैं लिख देता हूं only one our contacting character what considered है रही है यह गिए कंटास्टिंग कारेक्टर को sports किया गया जैसे देखो क्रोश जब भी होता है तो एक मेल होना चाहिए एक female होना चाहिए तो बाई लोजी में मेल का सिंबॉल यह होता है फीमिल का सेंबॉल ऐसा होता है तो मालों हम एक प्रम क्ष Gold कर रहे हैं तो एक है ये था ह। में मतलब मतलब तो देखो क्या करने में तो यह तो हम लोग कि द्वाब से क्या कर रहे हैं क्रॉस कर रहे हैं तो यह वाला टी को इस से मंटिप्लाइ करेंगे आप तो कैपिटल टी स्मॉल टी आएगा इस टी को इस से करेंगे तो कैपिटल टी स्मॉल टी आएगा इसको एफ वन जिनरेशन बोले जाता है कि जितना साला प्लांट है ना जितना साला प्लांट है सब क्या है टॉल है सभी टॉल है दिखाए देरा है हाँ एफ वन जिनरेशन में जितना साला प्लांट है सब ही टॉल है अब मेंडल देखें कि देखिए यहां पर टॉल वाला भी मतलब डॉमिनेंट वाला कैरेक्टर भी है रिसेसिव वाला कैरेक्टर भी है तो सिर्व डॉमिनेंट वाला ही अपने आपको रिपर जेन कर रहा तो फिर बेंडल क्या किये एक वान का मतलब क्या है फिलील जेंडेरेशन जब आया है शब टॉलाया है शब टॉल के पीटल टी स्मॉल टी के पीटल टी स्मॉल टी तो इस इंटर्मिडियेट है चाहिए लेकिन इंटर्मीडियेट नहीं आगे सब का सब प्लान्ट टॉल हो गया क्योंकि काइपिटल टी स्मॉल टी के उपर डॉमिनेंट था यहां से कंसेप्ट नहीं आया जैसे अभी यह पॉन करेंगे तो ड्वार्फ बला भी प्लांट आएगा इसका मतलब वहां से कल्क बबस सही एफ उन जेनरेशन यह हो गया अब इसी के दो प्लांट के सीड़ को क्रोबाएंगे तो क्या आएगा यह फोन करेंगे तो एफ फवन प्याया था इधर बिंदर तो आपक्टी क्राओं कि करो क्रोजिंद के पिटल के स्मॉल टी को मंटिप्लाइब कर रहे हैं कि प समौ Theater trzy को करोगे समौवाइगा स्मौ स्मौन the Gir틀 जो घण करोगे स्मौन केस्ट माझ याएगा ना वए स्मौन देखा ni theo है कि हाँ लुक्ते टोल हो गया यह मनद टॉल हो गया एज्छ सिस्टैने तीन प्लाइंट देखा गया कि टॉल है तीन ऐसा प्लांट है जो टॉल है और एक प्लांट को देखा गया जो ड्वार्फ है तो यहाँ पर आप से पुछा जाएगा कि अब बात करेंगे फेनोटाइपिक रेशियो क्या है मैं बात करूंगा अभी सुनू तो यह देखने को मिला कि तीन प्लांट बड़ा है एक प्लांट छोटा है ठीक है अब यहां से आपको पूछा जाएगा कि मोनो हाइब्रीड का फेनोटाइपिक रेशियो बताईए इक्सटर्नल फीचर अग्सटर्नल फीचर जीनोटाइपिक का मतलब होता है जीनेटिक मेकप जीन का क्या बनावड है यहां देखो यह सब जीन है इसका बनावड देखो अगर यह अलग तरह का धा तो अगर जीन ताइफिक रेसियो का बात करेंगे तो यह वान हो जाएगा यह यह यहां जाएए इस्ट लिकंट追ते हैं यहां यह जेन के हो नेटिग में का एक्स्टर्नल फीचर एक्स्टर्नल फीचर ठीक है और दूसरा होता है जीनो टाइपिक जीनो टाइपिक का मतलब जेनेटिक मेकप कैसा है जेनेटिक मेक अप ठीक है चलो तब मोस्ट इंपोर्टेंट बात है कि मोनो हाइब्रीड जो है इसका फेनो टाइपिक और जीनो टाइपिक रेशियो क्या है उस पर बात करना है याद भी रखना है फेन एक दाम में आएगा फेनो टाइपिक रेशियो मतलब तीन प्लांट टॉल है और एक फ्लांट दोर है लेकिन कैरेक्टर दोनों का है अब एक ऐसे आभी किलियर करके क्ल्कूरूचन बताऊंगा कि देखा सब्सक्राइब कि आपका एफ टू जिनरेशन हो गया कुछ ड्वार्फ है इसका मतलब कि एफ टू में क्यूं आ गया क्योंकि आपको रिपरजेंट नहीं किया क्योंकि टॉल वाला जिन हो डोमिनेंट है इसलिए वहीं अपने आपको एक्स्प्रेस किया है लेकिन जैसे ही यहां दो रिपरजेंट कर दिया इसलिए क्योंकि घ्राम दोनों केर्यक्टर है यहां गया POL रिफच्ट करे रहा है इसका मतलब क्योंकि आपको याद रखना Nom को आटापी। डाना टल इंचर ककल प्लान नहीं अट यादर रखना थिक जिए गेनो टाइपिक रेशियो आपको याद रखना है वन इस तू देख लो एक तरह का यह है अब हम लोग बात करेंगे क्या कल्कुलूजन निकला इससे पहले एक और तरीका है क्रोस करवाने का अगर किसी को नहीं समझ में आया होगा तो एक और तरीका है अब हो मैं आपको कहां पर बता दूँजन चलो यहां पर बता देता हूं यह और तरीका है जिसको पनिट स्कायर बोलते है जिसको एक देखो यह क्या करना है दिखाई दे रहा है तो इसको से मटिप्लाई करो तो इसको से करो तो देखो नहीं यह फोन और फोन को नहीं क्रोस करना था इसको करो तो इसको करो तो इसको करोगे स्मॉल टी आप देखो यह सिंगल तरह का है प्लांट ऐसा कोई और यह सिंगल तरह का है तो जीनोटाइपिक रेशियो क्या होगा ओन इस टू टू इस टू बढ़ा है यहीं छोटा है तो इसको पॉनेट इसक्वाइर बलते हैं इसको आप लिख सकते हो पॉनेट इसक्वाइर चलिए मैं इरेज कर रहा हूं और मोनो हाइब्रीड का कल्कुलूजन लिखने जा रहा हूं आप फिर पॉज करके लिख लिजिए मैं इरेज कर रहा हूं कि देखो लिख लिए और मैं कल्कुलूजन लिख चुका हूं यहां पर देखो कल्कुलूजन मतलब मोनो हाइब्रीड क्रोस देखे हैं तो उससे हम लोग किया कल्कुलूजन मिला है क्या आप लोग देखे है कि आप जर्ब किये हैं उसी पर बात करेंगे ठीक है कल्कुलूजन में जितना सारा प्लांट हम लोग देखे थे सब टॉल था तो देखो क्या किये थे टॉल और ड्वार को सब सेम है जिनोटाइफिक तो देखो यहां पड़ाम कर देते हैं सबसे मैं तो आप जैसे ही हम लोग एक वार को क्रॉस किये हैं देन वी घॉल फुजन गुजन में लोग को फुजन घॉलाइशन इसको ऐसे किये थे देखो ठीक से किये थे तो एक ट्वार्व है ठीक है तो छुछ जेनेरीशन में हम लोग को कुछ फैलान्ट इन विस्ट्वार्व और वर्वार्व इंद तुम जीज एक लिए लेकिन अपने आपको एक्स्प्रेस नहीं किया दिव्टू पर्जेंस ऑफ डोमिनेंट जीन और भी अहां पर देखो यह कर्पिटल्डी एस्मॉल टी है तो अगर दोनुज जीन इकोल एफ्रेक्ट करेगा तो इंटर्मीडियेट प्लांट होना चाहिए नहीं बड़ा होना च इसलिए डोमिनेंट वाला कि अपने आपको एक्स्प्रेस किया है और जो स्मॉल टी है ou रिसेसिप वने कि वाज़े से अपने आपको एक्स्प्रेस नहीं किया है अप кажется डिख्ट हेट्रोडाइगस कंडीशन भी अपने आपको एक्सप्रेश करें उसी को डॉमिनेट बोलेंगों बझेखो और जीन वीच एक्सप्रेश्ट कंडीशन इचका डॉमिनेट और कहीं अथा आप है क्ट्रोडाइगस कंडीशन हो इस सम्झे लेकिन एक Capital T है एक Small T है और यह हेक्ट्रोजाइगस कंडिशन हो गया एक तरह का नहीं है अलग अलग है तो हेक्ट्रोजाइगस कंडिशन में जो अपने आपको एक्सप्रेस करता है इसलिए क्या होता है जो अपने आपको हेक्ट्रोजाइगस कंडिशन में एक्सप्रेस नहीं करें तो यह छोटा वाला यह प्लांट देखा गया कि टॉड़ है तो छोटा वाला अगर टी है अगर यह एक्सप्रेस करता तो प्लांट ड्वार्प होता चाहिए इंटर्मीडियेट होता लेकिन प्लांट टॉल हो गया इसका मतलब यह अपने आपको एक्सप्रेस नहीं कर रहा है इसका मतलब है तो यहीं बात लिख दिए हैं चरू देखो एक नूट करके बाद जाने वाली बात है जो डोमिनेंट जीन होता है न होमो जाइगस कंडिशन में भी होर हेक्टरोजाइगस कंडिशन में भी अपने हापको एकश्प्रेज करेंगा लेकिन जो रिशेसिव जीन होता है ना ओकेवल होमोजागस me अपने आपको एक्सुप्रेज करता है दिखो तो क्यों होमोजाईगस चंडििशन है तो ये रिक्को उली सब्राइग से थीजन अपने करेंगा स्मॉल ही बनेगा प्लाइन लेकिन अपना इफेक्ट दिखाया यहां पर कैपिटल है तो यह तो दिखाएगा ही तो एक बात याद रखना है कि हेक्ट्रोजाइगस डोमिनेड जो है वो सब कंडिशन में अपने आपको एक्सप्रेस करेगा लेकिन जो रिसेसिव हो के वल होमो देख लिए अब हम लोग F2 पर बात करेंगे F2 जेनरेशन पर चलो मेंटल का मोनो हाइब्रीड हम लोग क्रॉस देख लिए उसका कल्कुलूजन देख लिए जिसमें आपको याद क्या रखना है फेनोटाइपिक और जीनोटाइपिक रेशियो कोई आप से पूछेगा मोनो मतलब तीन प्लांट क्या है और एक प्लांट क्या है द्वार यह बात आपको याद रखनी है ठीक अब जीनोटाइपिक रेशियो कोई आप से पूछेगा तो आप बोल देख चुके है कैसे कैसे क्या है आप ध्यान से देखेंगे हम समझाए है अब सुनू है अब आगे हम नेक्ट लेक्चा में पढ़ा है तो डाइविरीट क्रॉस में आप से पूछा जाएगा कि आप फेनोटाइपिक रेशियो बताइए जीनोटाइपिक रेशियो बताइए तो आपको याद करना बहुत टॉप हो जाएगा लेकिन हम सेंपल ट्रीक देते हैं आप धाय धाय नि भीजारव तो तो फिर से एक बार और मॉनोहाइब्रीट का फेनोटाइपिक रेसियो से गुणा करतेंगे और कहें गुणा करतेंगे अब नहीं समये तो यह वाला थेडी को इस से मंटिप्लाई करो थेडी को बन से तो 3, फिर 1 को 3 से multiply करो, इसको इससे एक बार, फिर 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 1 को 3 से करो, तो 3, फिर 1 को 1 से करो, तो 1, यह हो गया, dihybrid का फेनो टाइपिक रेशियो, अब dihybrid का जिनो टाइपिक रेशियो सबको याद न फिर 1 को 1 से मंटिपलाए करो, फिर 1 को 2 से मंटिपलाए करो, मतलग, उन कौ से मंटिप्लाई करेंगे तो एह आपका हो गया प्रेमघर केमियो कोया ॥ अगर कोई क है को से त्राय हाइंब्रीडक निकाली के तो आपको मोनो हाइब। टािटे चेह याद रखratos किए तो मोनो टाइबुरिडक निकालने के लिए आप मुझाला सूफ दो ले कर दोगे तो कंसेप्ट बता चुके हैं फेनो टाइपिक जिनो टाइपिक के लिए आपको कोई टेंसर ही नहीं बस क्रॉस करना सिखा देते हैं और यह भी हम बताएंगे लेकिन आप याद नहीं करना सिधा मोनो हाइब्रीड का फेनो टाइपिक रेश्यू याद है न थिरी इस्टु व कोई प्रोब्लम होगा तो डाउट सेक्शन में आपको सकते हैं